हलो बच्चो आप सभी का हमारे चेनल आइडिया देव के लाशेश में स्वागते हैं बच्चो आज हम आपके लिए जो एनस एन एस समद्धी जो प्रस्ण है महत्पूर प्रस्ण जो आपकी वार्सी पेक्षे में आ रहा है कक्षा पांच वी के लिए उसके महत्पूर सही वि पुस्ताइक खई दी गई एक पुस्ताइक किनी फुस्ताइक क्षेदी की देंगे fitness करके सबी स्कामे पुस्ताइक हर पर ₂b ऐनसे मुलिएे सभी पुस्ताइक सवान ओर फ्रस्ण एक सबचे लांट resignetれて नों में स्टाइबंने प्रस्षा इत गया में rice berlinucci फों को दुकान से खही जा गया कौन को सी बस्तु खही दे दाल 193 रुपए की चावल 245 का सक्कर 180 का दुकान लार को 500 रुपए का नोट देने के बाद और कितने रुपए देने होंगे तो आप क्या करेंगे तीनों दाल चावल सक्कर के मुले को जोड़ देंगे और उसमें से 500 घटा देंगे जो सेज बच जाएगा उत्ते रुपए आपको देने पहुंगे तो उसका सही आंसर आजाएगा डी नंबर का 118 फिर निम्रप्रेश्णम में जो डिब्बा है कि जो खाली डिब्बा है कि इस्थान पर क इसका गुणा करेंगे कि 296 आएगा तो आपको मालूं हो जाएगा तो इसका सही आंसर आजाएगा एगा नंबर आट का गुणा करेंगे तो क्या प्राप्त हो जाएगा हमें 6 रूपे और कचोली 7 रूपे शोना और उसकी चहली दुकान पर एक एक प्लेट पोहा और दो-दो समोशा खहित्ती हैं उन्हें दुकानदार को कितने रूपे देने होंगे आप इसके अधार पर लिकाल सकते हैं इसका सही आंसर क्या होगा तो इसका सही आंसर आजाएगा पड़ेगा 40 रूपे नेश्ट अगला प्रसम देखते हैं प्रस नंबर पांच प्रस नंबर पांच में दिया क्या दिया हुआ है पांच रूपे के 500 के साथ 50 रूपे के तीन और बीश रूपे के दो नोटों से मिलकर कुल कितनी राशी बनेगी तो पचास रूपे के खंड में 6-6 पुस्तके रखी हैं ऐसी ही चार अल्मारियों में कुल कितनी पुस्तके होंगी तो इसका सही आंसर आ जाएगा 6 नंबर का D नंबर कितनी हो जाएंगी 96 चानबे शाला में आउजित प्रतिव गीता हितु 491 उपवहार लाए गाए प्रतेक विद्याति को दोडो उपवहार देने के बाद 17 उपवहार बच जाते हैं तो कितने विद्याति को उपवहार दिये गाए तो यह उसका अंसर आ जाएगा यह नंबर का कैसे होगा आपको 451 उपवहार मेंसे जो 2-2 उपवहार देने के बाद कितने 17 उपवहार बच जाते हैं तो कितने विद्याति को उपवहार दिये गाए तो यह उसका अंसर आ जाएगा 217 नेच्ट अगला प्रसन देखिए प्रसन नमबर 8 शमान कदमों में समान कदमों से चलने वाले एक सेंटीमीटर बदलना पड़ेगा उसके बाद इसको आप अंसर बता पाएंगे तो इसका सही आंसर सी नमबर का हो जाएगा 5000 भागित 25 फिर देखिए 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 50 मीटर सेंटीमीटर बदले तो कितने को सव का गुला कर दी तो कितना होगा 5000 उस पच्चिस का भाग पौधे देंगे तो में मालूम हो जाएगा प्रेशन नमबर नव एक माली 100 फौधे खिटा है और वह बगी चे को प्यतेक पंक्ती में 18 फौधे लगाता है वह कितने पंक्तियों में फौधे लगाएगा और कितने पौधे शेस बचेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा एक न एक हजार अगला प्रसंद देखते हैं देगे चित्रों में देखिए यह चितर दीए इसमें देखना है आपको निमन में कुन सा विरण सही है चितर एक का छेतर फल चितर दो के छेतर फल से अधिक है फिर उसमें का है चितर एक और चितर दो का छेतर फल समान है चितर एक औ एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच दोनों पांच पांच डिब्बें तो उनका छेत्र फल भी कैसा होगा दोनों का शमान होगा इसलिए बी नंबर का शही है नेक्स्ट अगला प्रसन देखते हैं प्रसन नंबर 12 क्या कह रहा है इसमें नेम नमेश से किस आयत के घेरे की लंबाई सबसे अधीक है तो इसका सही आसर हो जाएगा थी नंबर का अगला देखिके दीयाकर्द्व का 6 दरफल कितना होगा तो जित्ते इसके आंसर इसका a नमबर आ जाएगा पांच प्रशन देखते हैं प्रस नंबर 15 धी गई आकरतियों में किस आकरति का सबसे कम है जिसका सही आंसर हो जाएगा एघन HEY का इस औरकरति के그 सबसे अधीक है आप इससे प्रिस्न है तो आप इसमें उसका चछितर फ़ंघा कर सकते हैं जिसमें सबसे अदिक चतर कर सकते हैं इसका सही आएंसर हो जाए गर देखें सब्सक्राइब कितना होगा तो यहां पर कितनी भुजा है सभी भुजाओं को जोड़ दीजिए उसका परिमाप मालूम हो जाएगा हमें तो इसका सही आंसर आजाएगा बी नम्मर का बारा एकाई क्या जाएगा बारा एकाई एक दो तीन चार पांच शह साथ आर्ट नाव द ग्यारा और यह बारा इसके बाद नेक्स अगला प्रसन देखिए अठारा नंबर का नीचे दिए गए विकल्पों में किसमें दोनों आकरतों का छेतरफल शमान है तो जिस जिन डिब्बो के अने की संख्या समान होगी दोनों आकरतिया समान होंगी तो देखिए यहां पर इसमें तीन है इसमें चार है इसमें पांच है इसमें तीन है इसमें दो है इसमें छे है इसमें पांच है इसका सही आंसर ए नंबर हो जाएगा अठारा का ए नंबर फिर उनने इसमें देखिए उनने इस नंबर का प्रसन इस घड़ी को देखिए एक घंटे के बाद क्या सम गंटार पर देखिए और एक गंटे बात कितने शमया आएगा आपको यह बताना है तो इसका सही अंसर हो जाएगा आपका दी नंबर का आ कि अग्ला प्रस्वा प्रस्वाइगा प्रस्व दो गढ़े lubी राजु खेल कर वापिस आने का समय, ये खेल के समय किता होगए हें यहां पर यह दिया हुआ है, और वापिस आने का समय दिया है, अब अब इसका आपको यह बताना है कि राजु कितने देर खेला तो इसका सही आंसर आ जाएगा 2 घंटे 15 मिनट अगला प्रसंद देखते हम कितने मिनट के बाद दी गई घड़ी में 10 बजेंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर का। तीश नौ घंटे तक चला मदान साम पांच वज़े समाप्न होगा कितने वज़े प्यार भी हुआ होगा तो इसका सही आंस़र दी नंबर आठ भजे अगला प्रस्न देखे तीश नंबर का । एक बश भोपाल शे शाम 7 बजे छूटती है और अगले दिन सुभा 8 बजे स्यूनी पहुंसती है इस यातरा में बस कुल कितना समय लेती है तो इसका सही आंसर आजाएगा बी नमगा 13 घंटे एक यातरी 14 घंटे की यातरा करके सुभा 7 बजे इंदुर पहुंसता है उसने कितने बजे यातरा पैरम की होगी तो इसका सही आंसर आजाएगा साम 5 बजे नेक्स्ट अगला प्रसंद देखते हैं गर्मियों की छुट्टियों में यदि आप अंसुस अंसुस सची सारा और लीली के किम सती 70 60 20 50 पेज लिखे तो लिखे गए पेज और उनके नाम दी हुए है निम्न में से कौन सा विकल्ब लीली द्वारा लिखे गए पेज की संख्या दर्साता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ये नमबर का फिर अगला प्रसन देखिए 26 नमबर का एक बगीचे में कुछ पौदे लगाएगा है जो नीचे बनी तालीका में दर्सा आएगा है कौन से पौदे सबसे अधिक लगाए गए है तो आप यहां पर देखके बता सकते हैं सबसे अधिक पौदे कौन से लगाए गाए है 148 कि तो राप प्राप्त अंक दी हैं चिएंग कितने अंक हैं जो टीम 3 के मों कितने अंक हैं आपको यह बताना है तो विए थलिशा सक्ष्ठ designing रचे फिर किया कहा है यहां और दो में कितने है एक दो तीन चार पाँच शह हैं और इसमें श्यान को घटा दीजिए कितना बच्छे का दो इसका सभी आञाएगा दो C number का आजाएगा next अगला प्रस्ट देखते हैं एक कक्षा में बच्चे साला समय के बाद निम्नाम साल समय व्यतित करते हैं TV देखना, अन्यकार करना, खेलना बच्चे खेल में कितना समय व्यतित करते हैं तो यहाँ पर इसका आपका अंसर आजाएगा खेलना अनिक साल आधा समय व्यतित करते हैं तो इसका आजाएगा आधा फिर इस चार्ट को देखिए तीस नमबर का प्रश्टन है इसमें कितने बच्चे बारिसों भीगना पसंद करते हैं तो यहाँ से देखिए इसका अंसर क्या हो जाएगा बारिस में भीगना पसंद नहीं है और यह है बारिसों भीगना पसंद है तो एक भाग में बारिसों पसंद नहीं है और बाकी में क्या है पसंद है तो क्या जाएगा इसका C नमबर तीन चौथाई इसका अंसर आएगा इसका तीन चौथाई अगला प्रसन देखते हैं 31 नमबर का चितर लेक को देखिए और उत्तर दीजिए ये चितर को देखना है और आपको उत्तर देना है फलों के बगीचे में आम के कितने पेड़ हैं तो एक, दो, तीन, चार जिसका आंसर क्या जाएगा D नमबर का चार फिर 32 प्रसन देखिए श शे कौन सी संख्या 4044 है तो आप इसका आंसर बता सकते है 4044 कौन सा है B नमबर का इस पकार से बच्चों आपको हमने जो NS के 33 प्रसन यहां पर आपको बताए 33 प्रसन में से आपको पेपर में 10 प्रसन सही विकल्प आना है यहां से निस्चित है आपको कोई न कोई विकल्प विपर में आएंगे तो ठीक है बच्चों आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए सस्काइब कीजिए और गुरूप में शेयर जरूर कीजिए